जब एक ही रेस्टरॉंट में हुआ अक्षेक प्रियंका का आमना सामना जाने ये फिर क्या हुआ बलेवुड की देसी गरल प्रियंका चोपड़ा इन दिनों शादी कर अपना घर बस्ता चुकी है प्रियंका ने भी ते दिनों ही निक जुननस के साथ शादी रच्चाई है PC ने पिछले जूदपूर के उमेद भवन में शादी की थी इस शादी की चर्चाएं विदेशी मीडिया में भी खूब हुई थी अब सबको पता ही है कि प्रियंका का नाम बॉलिवूड में कई अभी नेताओं से जुड़ा है PC ने कई एकर्स को डेट करने के बाद शादी की है एक वक्त था जब प्रियंका का नाम बॉलिवूड के खिलाडी अक्षे कुमार के साथ जुड़ा था कहा जाता है कि शादी शुड़ा अक्षे के साथ PC का अफेर शुरू हो गया था लेकिन बाद में दोनों अलग गए थे हाल ही में ये कपल एक साथ क्याप्चर हुआ है दरसल मुंबई में दोनों एक ही छत के नीचे डिनर करते हुए नजर आये थे रिपोर्ट के मुंबई के सोहो हाउस रेस्टरॉंट में ये नजर आये है हाला कि दोनों के बीच अंदर कैसी भी और कोई बात नहीं हुई दोनों वुवेंस दे के दिन यहां पहुँचे थे रिपोर्ट के मुताबिक प्रियंका रात को 9 बच कर 10 मिनट बजे के आसपास पहुँची थी इसके बाद वो करीब रात साड़े 11 बजे यहां से निकल गी वहीं अक्षय रात को करीब 19.20 पर रेस्टरॉंट में वाइप ट्विंकल खनना के साथ पहुँचे और फिर करीब 11 बच कर 45 मिनट बजे तक अपना डिनर खत्म करके वहां से चले गए रिपोर्ट के मताबिक अक्षय के जैसे ही पता चला कि यहां प्रियंका भी डिनर के लिए आई है तो उन्होंने मैनेजर से अपनी टेबल कहीं और लगवाने को कहा वो नहीं चाहते थे कि उनकी टेबल प्रियंका की टेबल के बिलकुल पास रहे ऐसे में अक्षय के साथ साथ ट्विंकल भी कोई ऐसा ओकवर्ड मूमेंट नहीं चाहती थी बता दे कि अक्षय क्रियंका ने साथ में एतराज, अंदाज और वक्त जैसी फिल्मों में साथ काम किया है कहा दाता है कि फिल्म अंदाज के दोरान दोनों का अपहेर हो गया था नौबत अक्षय और ट्विंकल की शादी तूटने तक की आ गई थी हाला कि बाद में सब ठीक हो गया